हरतालिका तीज का पर्व 21 अगस्त को है। पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरतालिका तीज का पर्व मनाया जाता है। कुंवारी कन्याओं के लिए हरतालिका तीज व्रत बहुत अधिक महत्व रखता है। MP News के इस रिपोर्ट में जानिए हरतालिका तीज व्रत का महत्व और शुभ मुहूर्त। हिंदू मान्यताओं में हरतालिका तीज का बड़ा महत्व माना गया है। इस वर्ष हरतालिका तीज 21 अगस्त शुक्रवार के दिन है। कुंवारी कन्याएं सुयोग्य जीवन साथी पाने की कामना से हरतालिका तीज का व्रत रखती हैं और सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत करती हैं। हरतालिका तीज के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की आराधना की जाती है। साथ में भगवान गणेश की भी पूजा होती है ताकि उनका व्रत बिना किसी विघ्न बाधा के पूर्ण हो जाए। ज्योतिषाचार्य पंडित रामचंद्र शर्मा वैदिक के मुताबिक त्याग, तपस्या और निष्ठा के प्रतीक इस व्रत को महिलाएं चारों पहर करती हैं।
भादव का महीना शुक्ल पक्ष का पूरा व्रत तीज और त्योहारों का पखवाड़ा है। भाद्र शुक्ल तृतीया को स्त्रियां अपने अखंड सौभाग्य की रक्षा हेतु हरतालिका तीज का व्रत जो है करती है। कुंवारी कन्याएं भी योग्य वर की प्राप्ति के लिए, सुयोग्य वर की प्राप्ति के लिए हरतालिका तीज का व्रत जो है करती है। हरतालिका तीज के व्रत में महिलाएं चारों प्रहर सुबह से लगाकर दूसरे दिन सुबह तक भगवान शिव, पार्वती और गणेश जी की आराधना करती है। निर्जला व्रत रखती है पूरे दिन, जल भी ग्रहण नहीं करती है। सत्य और निष्ठा के साथ महिलाएं इस व्रत को जो है करती है। त्याग, तपस्या व निष्ठा से यह व्रत जो है भाद्र शुक्ल तृतीया को किया जाता है। धर्मशास्त्रों की ऐसी मान्यता है कि इस दिन आठों प्रहर जो है भगवान शिव और पार्वती की पूजा गणेश जी के साथ की जाती है। महिलाएं जो है सायंकाल इस व्रत को जो है करती है। शिव और पार्वती ये दोनों बालू के जो है बनाए जाते हैं। गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य और सुहाग की वस्तुओं के साथ जो है शिव और पार्वती जी की पूजा की जाती है। महेशान्ना परो देवो महिम्नो ना परास्तुति अघोरान्ना परो मंत्रो नास्ति तत्वं गुरो परम।
हरतालिका तीज का व्रत सबसे कठिन व्रतों में से एक है। इस व्रत में अन्न और जल का त्याग किया जाता है। तीज की पूजा रात्रि में भी की जाती है। इस व्रत के दौरान स्त्रियों को मन में शुद्ध विचार रखने चाहिए। बुराई, लोभ और क्रोध से बचना चाहिए। इस व्रत में भगवान शिव और माता पार्वती का ध्यान लगाना चाहिए। महिलाएं अखंड सौभाग्य की रक्षा के लिए इस व्रत को करती हैं। इस व्रत का समय 21 अगस्त की सुबह छह बजकर अठारह मिनट से 21 अगस्त की रात एक बजकर अट्ठावन मिनट तक ही रहेगा। 22 अगस्त की सुबह शिव परिवार की कच्ची मिट्टी से तैयार प्रतिमाओं के विसर्जन के बाद ही व्रत संपन्न होगा।
सखियों के द्वारा माँ पार्वती हरी गई और इस व्रत का नाम हरि तालिका व्रत जो है उस दिन से रखा गया। निश्चित ही यह व्रत तपस्या और त्याग का व्रत है, कठोर व्रत है। महिलाएं सुबह जो है प्रातः स्नान करती है, भगवान शिव की आराधना करती है। सायंकाल बालू के जो है भगवान शिव का जो है पिंड बनाया जाता है और शिव पार्वती और गणेश जी की पूजा अपने अखंड सौभाग्य की रक्षा हेतु सौभाग्यवती स्त्रियां करती है। किंतु आजकल कन्याएं भी, कुमारी कन्याएं भी सुयोग्य वर की प्राप्ति के लिए इस व्रत को करती है। निश्चित ही इस व्रत के प्रभाव से उनके सुहाग की भगवान शिव जो है रक्षा करते हैं। शिव लोक कल्याणकारी देवता हैं, सभी का कल्याण करने वाले देवता हैं, चारों पुरुषार्थों को देने वाले हैं, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। महिलाएं रात्रि में जागरण करती है, संकीर्तन भी होता है और सुबह जो है इस व्रत का जो है, इस व्रत को जो है खोला जाता है।
हरतालिका तीज व्रत को सभी व्रतों में श्रेष्ठ माना जाता है। ये बेहद ही कठिन व्रत होता है। इसे दो प्रकार से किया जाता है, एक निर्जला और दूसरा फलहारी। निर्जला व्रत में पानी नहीं पीते हैं और ना ही अन्न या फल ग्रहण करते हैं। वहीं फलाहारी व्रत रखने वाले लोग व्रत के दौरान जल पी सकते हैं और फल का सेवन करते हैं। Bureau report, MP news, Indore.